जय भीम, जय भारत, जय संविधान। और बिना सूचना के आज लाइव, क्योंकि का Gorakhpur में आ, मैं अभी हूँ और तीसरे चरण का, छठे चरण का मतदान जो है तीन तारीख में होने वाला है। तो जो प्रत्याशी Azad Samaj Party के उत्तर प्रदेश के छठे चरण के प्रत्याशी, उनके लिए समर्थन में अपील करनी थी, तो अचानक से मुझे लाइव आना पड़ा। Bahujan समाज में जन्मे सभी संतों, गुरुओं, महापुरुषों को नमन करते हुए करुणा के सागर तथागत गौतम बुद्ध, संत शिरोमणि सतगुरु रविदास जी महाराज, भगवान वाल्मीकि महाराज, गुरु नानक देव, संत कबीर, गुरु घासीदास जी, उनके बाद समय समय पर जन्मे वो महापुरुष जिन्होंने सामाजिक परिवर्तन के आंदोलन को आगे बढ़ाया, राष्ट्रपिता ज्योतिबा फूले, माँ फा सावित्रीबाई फूले, माँ फातिमा शेख, उनके साथ छत्रपति साहू जी महाराज, छत्रपति शिवाजी महाराज, पेरियर रामास्वामी नायकर, पेरेलल यादव, परम पूजनीय डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर, बाबू जगदेव प्रसाद कुशवाहा, जननायक कर्पूरी ठाकुर, महामना रामस्वरूप वर्मा, संतराम बीए, उनके साथ साथ मान्यवर दीनाबाना वाल्मीकि साहब, मान्यवर काशीराम साहब। अगर मैं वीरांगनाओं की बात करूं तो माँ उदा देवी पासी, माँ झलकारी बाई, माँ अवंतिका बाई लोधी, माँ अहिल्याबाई होलकर, माँ फूलन देवी, आपको भी नमन करता हूं। इस देश में अंग्रेजों की गुलामी से आज़ाद दिलाने वाले शहीद आजम सरदार भगत सिंह, शहीद Chandrashekhar Azad जी, अशफाक उल्ला खां, वीर अब्दुल हमीद, शहीद सुखदेव जी, शहीद राजगुरु जी, शहीद करतार सिंह सराभा, शहीद शहीद आजम उधम सिंह, ये जो भारत की साझी विरासत है, इन सबको नमन करते हुए आज का विशेष लाइव, क्योंकि कल छठे चरण के वोट पड़ेंगे और Azad Samaj Party और उनके गठबंधन के कुछ प्रत्याशियों के नाम मेरे पास हैं। Gorakhpur के चुनाव को मजबूती से लड़ने के लिए मैं बस ज़्यादा इस बार समय नहीं दे पाया साथियों को, लेकिन वो अपनी मेहनत से लड़ रहे हैं, तो मैं उनका धन्यवाद देता हूं कि वो प्रयास कर रहे हैं कि वो Azad Samaj Party के सिंबल केतली के जरिए जनता उनकी मदद करे और वो लोग चुनकर विधानसभा जाएं। और उनको चुनना क्यों जरूरी है ये मैं समय समय पे आपको बता देता हूँ। आज की व्यापार की राजनीति में ईमानदारी से काम करने वाले प्रत्याशियों की जरूरत है और ऐसे प्रत्याशी Azad Samaj Party और संयुक्त मोर्चा, सामाजिक परिवर्तन मोर्चा के जरिए दिए गए हैं, जिसमें 278 टांडा विधानसभा जिला अंबेडकर नगर से भाई सगीर राणा जी प्रत्याशी हैं। मैं आपसे अपील करता हूं कि उनको ज़्यादा से ज़्यादा वोट केतली के निशान पर डालकर सफल बनाएं। दो सौ उनासी टू सेवेंटी नाइन आलापुर जिला अंबेडकर नगर, Bhim Army से कर्मठ सिपाही रहे निखिल राव जी वहां से प्रत्याशी है। मैं आपसे अपील करता हूं कि आप सब उनकी मदद कराएं। एक संघर्षी नौजवान युवा एक गरीब परिवार से, और वो Azad Samaj Party के सिंबल पे केतली के चुनाव चिन्ह पर लड़ रहे हैं। आप सब लोग आलापुर निवासियों से मेरी अपील है कि उनकी मदद कराएं। दो सौ इक्यासी अकबरपुर से जिला अंबेडकर चंद्रेश वर्मा जी Azad Samaj Party के प्रत्याशी हैं। मेरी आपसे अपील है कि आप इनकी भी मदद कराएं, केतली के चुनाव चिन्ह पर इनको ज़्यादा वोट डालकर सफल बनाएं। दो सौ इकहत्तर कटहरी से जो जिला अंबेडकर नगर में रिंका गौतम हमारी बहन प्रत्याशी हैं, एक ऊर्जावान महिला शक्ति, महिला नेतृत्वकर्ता रिंका गौतम जी के लिए मैं अपील करता हूं कि आप उनको ज़्यादा से ज़्यादा वोट देकर सफल बनाएं। दो सौ चौरानवे बलरामपुर सदर जिला बलरामपुर से लालजी हमारे प्रत्याशी हैं। मेरी आपसे अपील है कि उनकी मदद कराएं, केतली के चुनाव चिन्ह पर उनको ज़्यादा से ज़्यादा वोट देकर सफल बनाएं। बस्ती सदर जिला बस्ती से अरबाबुल हक Azad Samaj Party काशीराम के प्रत्याशी हैं। मेरी आपसे अपील है कि इनके केतली चुनाव चिन्ह पे मदद कराएं। विधानसभा तीन सौ दस। तीन सौ दो शोहरतगढ़ जिला सिद्धार्थनगर और पूर्वा शेर पूर्वांचल अमर सिंह चौधरी जी Azad Samaj Party के प्रत्याशी हैं। मेरी शोहरतगढ़ विधानसभा के लोगों से अपील है कि अमर सिंह चौधरी जी को एक एक वोट केतली के चुनाव निशान पर घेर डालकर उनको विधानसभा भेजने का काम करें, अपने प्रत्याशी को जिताने का काम करें। मेरी आप सभी सूरतगढ़ सूरतगढ़ वासियों से अपील है। 322 Gorakhpur शहर, और यहाँ से मैं स्वयं Azad Samaj Party काशीराम और Bhim Army का एक सामान्य कार्यकर्ता यहाँ मैदान में हूँ, तो आप सबसे अपील है कि मेरी भी मदद कराएं। 328 चिल्लू पार से, जो Gorakhpur जिले में ही है, पूनम गुप्ता जी हमारी प्रत्याशी हैं। ईमानदार, कर्मठ महिला शक्ति की आ, महिला शक्ति और बहनों के लिए प्रेरणा स्रोत बहन पूनम गुप्ता जी हमारी प्रत्याशी। मेरी आपसे अपील है कि आप सब लोग उनकी मदद करा के चिल्लू पार से उनको ज़्यादा ज़्यादा वोट देके और केतली के निशान पर ईवीएम का बटन दबा के उनको सफल बनाएं। 334 हाटा से जिला कुशीनगर शैलेश गुप्ता जी हमारे प्रत्याशी हैं। मेरी आपसे अपील है कि उनकी भी मदद करें और एक एक वोट जो है वो शैलेश गुप्ता जी को केतले चुनाव चिन्ह पर देकर सफल बनाएं। 313 खलीलाबाद से हमारे गठबंधन के समर्थित प्रत्याशी हैं डॉक्टर अयूब अंसारी जी। मेरी आपसे अपील है कि डॉक्टर साहब को हमारे Bhim Army Azad Samaj Party कार्यकर्ता और वहाँ की सम्मानित जनता से अपील है कि एक एक वोट जो है उनके चुनाव निशान गिलास पर वोट डालकर उनको सफल बनाएं। अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो आपसे करनी है। ये लोकतंत्र का पर्व है, लेकिन ये लोकतंत्र अभी अधूरा है, क्योंकि आज भी धन बल, बाहुबल और सत्ता बल के आधार पर चुनाव होते हैं। हम Gorakhpur सदर से खुद प्रत्याशी हैं, हमने तमाम तरह की परेशानियां सही हैं, खुद महसूस किया किस तरह से मीडिया आपको नकार देता है। एक एक मैं छः दिन तक लगातार गली गली घूम के पर, मैंने प्रचार किया, लेकिन एक सिंगल खबर किसने नहीं लगाई, एक टीवी चैनल ने नहीं दिखाया, बस सोशल मीडिया के जरिए आप तक खबर आती गई। Bhim Army Azad Samaj Party कार्यकर्ताओं ने, हमारी पार्टी एक ऐसी पार्टी है जिसने कोई गली कोई घर नहीं छोड़ा जिस जहां वो जाके उसने अपने प्रत्याशी के समर्थन में अपील ना की हो। उसके साथ साथ पहले मैंने कहा था कि यहाँ के SSB को हटा दिया जाए, लेकिन उनको नहीं हटाएगा। फिर यहाँ जो जोनल मजिस्ट्रेट हैं राम बाबू, जो मुख्यमंत्री के बहुत करीबी हैं, कई तरह के भ्रष्टाचार के मामलों में उनके नाम जो है मुझे जानकारी मिली कि वो उसमें लिप्त हैं, और वो अपर जो निदेशक हैं उसके पद पर वो जो हैं हैं अभी, लेकिन उनको संयुक्त निदेशक के पद पे जानबूझकर रखकर जो है वो एक वरिष्ठ अधिकारी को उनके जरिए धांधली करवाने का प्रयास मुख्यमंत्री जी से किया जा रहा है। मुख्यमंत्री जी ने सारे अपनी हार के डर से सारे तरह के प्रयास किए हैं जिससे वो इस चुनाव को धन बल, सत्ता बल और बाहुबल के आधार पर जीत जाएं। मेरे पास क्षेत्र की रिपोर्ट है कि पैसे बांटे जा रहे हैं। चुनाव आयोग पता नहीं कहां सोया, क्योंकि पूरे Gorakhpur में भाजपा के झंडे और उनके बैनर पोस्टर लगे हुए हैं और जहां हमारा कार्यालय था वो कल शाम ही खाली करा दिया गया था, नोटिस देके कि उसको खाली कर दीजिए। जितने वर्कर हमारे बाहर से जो आए हुए थे, जिम्मेदार वर्कर जो यहाँ काम देख रहे थे, उनको कल ही यहाँ मजबूरी में यहाँ शिफ्ट करना पड़ा, क्योंकि कानून विरुद्ध कार्य हम लोग नहीं करते हैं, लेकिन एक षड्यंत्र के थ्रू जो है, एक दबाव के थ्रू सारी चीज़ें की गई। Gorakhpur की जनता भी इस बात को देख रही है कि Azad Samaj Party ने पिछले पंद्रह दिन में कितनी मेहनत करके इस चुनाव में जो विपक्ष की भूमिका है वो अदा की है और सीधा सीधा चुनाव Yogi आदित्यनाथ और हमारे बीच है। इस Gorakhpur का Bahujan समाज हमारे साथ खड़ा है, प्लस वो जो बीजेपी को के इस शोषण से वो जो समाज परेशान है, जो बदलाव चाहता है, जो इस अन्याय अत्याचार को की बेड़ियों को, खामोशी को तोड़कर साइलेंट मोड पे अब तक था और कल वोट के जरिए अपना निर्णय लेगा, ऐसा भी एक बड़ा वर्ग जो है Azad Samaj Party के प्रत्याशी को वोट कर रहा है, उनका भी धन्यवाद। लेकिन जिस तरह से मुख्यमंत्री ने अपनी हार के डर से सत्ता का दुरुपयोग किया है, ये डर भी देखने लायक है कि Bahujan समाज के लोगों ने एक तानाशाह क्रूर मुख्यमंत्री को, एक अहंकारी घमंडी मुख्यमंत्री को अपने संघर्ष से सबक सिखाने का काम किया कि दोबारा कभी भविष्य में वो तानाशाही नहीं कर पाएंगे। हाल तो इस बार परिवर्तन का दौर है, वो इस स्थिति में नहीं रहेंगे, लेकिन फिर भी वो दोबारा ऐसी गलती जो है तानाशाही की नहीं करेंगे भविष्य में। इसका सबक जनता ने यहाँ उनको दे दिया है। मैं Gorakhpur की जनता का धन्यवाद देता हूं कि इतनी दूर से आए हुए अपने बेटे को उन्होंने विश्वास, उस पर विश्वास किया, उसको उसका साथ दिया। मैंने पूरा चुनाव आ, वो सहयोग पे लड़ा, पूरे देश से टीम ने और यहाँ की Gorakhpur की जनता ने मुझे आ, वोट तो देने का वादा किया, लेकिन नोट भी दिए। मैं धन्यवाद करता हूँ Gorakhpur की जनता का। बस मेरी आपसे एक अपील है कि एक तरफ सामंतवादी और आरएसएस के गुंडों की, आरएसएस के जो है जो विचारधारा, जो बांटने वाली विचारधारा, जो देश में सांप्रदायिकता फैलाने वाली विचारधारा बीजेपी की, देश को कमजोर करने वाली विचारधारा, वो वो लोग हैं। दूसरी तरफ Azad Samaj Party के कर्मठ, ईमानदार, संघर्षशील लोग हैं। वो लोग मेहनत कर रहे हैं और वो इस मेहनत के जरिए कमजोर और शोषितों की आवाज़ बनने के लिए Gorakhpur से अपना दमखम लगाएं। हाँ, मैं हमारे पास इतने साधन नहीं जितने सरकार के लोगों के पास हैं। हम लोग बड़े बड़े हेलीकॉप्टर से नहीं घूम रहे, लेकिन हम लोगों ने चप्पल घिस घिस के मेहनत की है, Gorakhpur की गलियां गलियां छानी है। मैं बस आपको याद दिला रहा हूँ, चाहे वो Delhi में रविदास मंदिर आंदोलन हो, चाहे C A N P R N R C का आंदोलन हो, चाहे वो उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती का आंदोलन हो जिसमें अन्याय हुआ और इसी सरकार ने, भाजपा की सरकार ने लाठियां बजाई लोगों को, उनके हाथ तोड़ दिए बहनों के, उनके उनकी नियुक्ति में अन्याय किया, आरक्षण फॉर्मूले को लागू नहीं होने दिया। उसके साथ साथ चाहे वो SSC जीडी का मामला हो, Delhi में बच्चे आंदोलन किए, हम लोग उनके समर्थन में भी रहे। चाहे वो किसानों का आंदोलन हो, यहाँ किसान मोर्चा का भी समर्थन हमें मिला है। यहाँ एक और पार्टी है, उनका उनके अध्यक्ष हैं राजेश श्रीवास्तव जी, उन्होंने भी अपना समर्थन हमें दिया है। तो कोई आंदोलन हो, हम हमेशा बढ़ चढ़ के उसमें भाग लिए और प्रयास किया कि, कि हमारी वजह से या हमारे रहते अगर किसी किसी की भी मदद हो सकती हो, हमारी वजह से किसी गरीब को न्याय मिल सकता हो, किसी नौजवान को, को नौकरी या रोजगार मिल सकता हो या उसकी आवाज़ उठ सकती हो, हमने सभी तरह के प्रयास किए। अब मैं अभी मैं आपसे अपील करता हूं Gorakhpur में रहने वाले Bahujan समाज के लोगों से कि कल वो अपना वोट जो है इस सामंतवादी व्यवस्था को मिट्टी में मिलाने के लिए और अन्याय अत्याचार को ख़त्म करने के लिए और अपनी आवाज़ को मजबूत करने के लिए वो अपना वोट जो है Azad Samaj Party के चुनाव निशान केतली पर डालकर कल तानाशाही के अंत की शुरुआत Gorakhpur से करें। अपने महापुरुषों के आंदोलन को समझने वाले Bahujan समाज के लोगों से मेरी अपील है कि एक तरफ सामंतवादी व्यवस्था है, एक तरफ जो है तमाम तरह के जो हैं अन्याय अत्याचार और एक लेयर बना के बहुजनों को रोकने के का जो है माध्यम और रास्ता कठिनाइयाँ और कीले ठोक ठोक के तैयार की गई है। दूसरी तरफ हमेशा से संघर्ष करने वाले Bahujan अपने पैरों पर खड़े होने का प्रयास कर रहे हैं। उसी कड़ी में मैं Gorakhpur आया हूं आपका विश्वास और प्यार मांगने के लिए। मैंने अपने जीवन के बहुत सारे खुशी के पल जब जिन पलों पे लोग खुशी मनाते हैं वो मैंने जेल की काल कोठरी में काटे। मैंने तमाम तरह का अन्याय, लाठियां, खूब अन्याय सहा, लाठियां भी खाई, सिर्फ इसलिए नहीं कि मुझे किस चीज़ का लालच, सिर्फ इसलिए कि आंदोलन मजबूत हो। इस आंदोलन के जरिए मैं कमजोरों की आवाज़ बन सकूं। मेरे आज भी याद है कि छः बाई दस की एक तन्हाई में मैंने सोलह महीने गुजारे हैं। हर रात इस उम्मीद के साथ गुजारी है कि एक दिन आएगा और मैं यहाँ से आज़ाद हो जाऊंगा, और आज़ाद होने के बाद मैं इस लड़ाई को, शोषित वर्ग की जो लड़ाई है, जिस तरह से अन्याय मेरे साथ हो, मैंने उसको समझा कि दोबारा किसी के साथ ऐसा ना हो, इसलिए हम लोग इसको मजबूत करेंगे, इस आवाज़ को मजबूत करेंगे। मैंने तिहाड़ में भी दो दो बार इस अन्याय को सहा। जब C A, N P R, N R C का आंदोलन चला तो गिरफ्तारी हुई जामा मस्जिद से। मुझे इस बात का कोई दुख नहीं गिरफ्तारी हुई, मैंने लाठियां खाई, मुझे इस बात का कोई दुख नहीं है। बस मैं इस लड़ाई को लड़ना चाहता हूं और बिना स्वार्थ के मैंने वो लड़ाइयाँ लड़ी हैं। पहली बार मैं आपके बीच में हूं और मैं चाहता हूं कि मैं आपकी आवाज़ बनूं और आपकी परेशानियों को सड़क के साथ साथ सदन में उठाने का काम करूं। और जो समस्या है Gorakhpur की जनता महसूस करती है, जैसे जल भराव है, जाम की समस्या है, सीवर की समस्या है, नालियों की समस्या है, रेडी पटरी वालों को समस्या है, ऑटो वालों को समस्या है, सफाई व्यवस्था की समस्या है, जिस तरह से तानाशाही और दमन की जो पराकाष्ठाएं लिखी गई है, दमन जिस तरह से यहाँ चरम पे है, जिस तरह से यहाँ रेप, हत्या जैसे मामलों में कार्रवाई नहीं होती है, जिस तरह से यहाँ सत्ता के दम पे प्रियंका भारती बहन को, भाई अनीश कनौजिया को, तमाम तरह से शोषित लोगों को जो है अन्याय, शोषित लोगों के साथ अन्याय हुआ और फिर उसमें न्याय देने के बजाय उल्टा पीड़ितों को डराने का काम इस सरकार के लोगों ने किया। मेरी आप सबसे अपील है, उस अन्याय को सबक सिखाने के लिए कल जब आप सुबह वोट डालने जाएं तो इस Bahujan आंदोलन के सिपाही को वोट डाल के मुझे ताकत देने का काम करें, जिससे मैं इस लड़ाई को और मजबूती से लड़ सकूं। मैं Gorakhpur की जनता का दोबारा धन्यवाद करता हूं। जब मैं यहां आया था तो मुझे लगा था कि मैं अकेला हूं, लेकिन जो प्यार, इज्जत और सम्मान और जो विश्वास यहाँ Gorakhpur की जनता ने दिया, मैं इसको याद रखूंगा, भूलूंगा नहीं। मैं आपका धन्यवाद करता हूँ और इस लड़ाई को लड़ने के लिए हमेशा आपके साथ हूँ। बहुत जल्द मैं यहीं एक मकान बना के कोशिश करूंगा कि यहीं से जो है पूर्वांचल के आंदोलन को धार दिया करूंगा। यहीं से लोगों को कैडराइज करने का काम, Bahujan भाईचारा बनाने का काम, जो तमाम तरह की परेशानियां हैं आम जनमानस की, उन पर आंदोलन करने का काम यहीं से हम लोग शुरू करेंगे। इन्हीं सब शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। आप सभी के लिए मंगल कामनाएं। बस मेरी आपसे अपील है, कल वोट जरूर करें।
अपने मत का प्रयोग करें, अपने मत का प्रयोग आ, काम करने वाले लोगों को दें, जो लोग इस लड़ाई को लड़ना चाहते हैं उनको दें। और साथियों से मेरी अपील है, जो नौजवान साथी हैं, कि वो अपने परिवार को, जो बुजुर्ग माताएं बहनें हैं, जो वृद्ध जो है आ, हमारे परिवार के बुजुर्ग लोग हैं, उनको भी प्रयास करें कि उनको पोलिंग बूथ तक लाएं और उनकी वोट डलवाएं। जिस तरह से ये सरकार इस देश में आरक्षण व्यवस्था खत्म कर रही है, सरकार सिस्टम खत्म कर रही है, जिस तरह से सरकार ने अर्थव्यवस्था को डुबो दिया है, जिस तरह से आज भी भुखमरी, बेरोजगारी, उसके साथ साथ तमाम तरह से जो शोषण यहाँ होता है और किया जाता है, उसको ख़त्म करने के लिए, राजनीतिक शक्ति अपने हाथ में लेने के लिए मैं आपसे अपील करता हूं। जिस तरह से सभी विभागों में, दफ्तरों में Gorakhpur में अन्याय की पराकाष्ठा लिखी गई और मुख्यमंत्री ने अपने चहेते लोगों को जिस तरह से भर्ती कराया, नौजवानों को जिस तरह से लाठियों से पीटने का काम किया रोजगार मांगने पे, उन सबको से मेरी अपील है, ये आप इसी सत्ता के दम पे कानून बना के इन्होंने हमारे लोगों पर अन्याय अत्याचार किया। अब इस सत्ता को उखाड़ फेंकने का समय है, तो कल चूकेगा नहीं। एक एक वोट को इतली के निशान पर डाल के और इस सामंतवादी सरकार को, उनके मुखिया को वापस इनकी वास्तविक जगह भेजने का काम करें। इन्हीं सभी उम्मीदों के साथ मैं आपसे आ, अब अपनी वाणी को विराम दूंगा, क्योंकि ये जो सरकार इसने तानाशाही की पराकाष्ठा लिखी है, उसके लिए हाथरस हम पे उदाहरण है। उन्नाव, प्रयागराज, आजमगढ़, आगरा हम पे उदाहरण है। कल फिर इस ये सरकार के जरिए, इस ऐसे मुख्यमंत्री के जरिए अन्याय, गरीबों के साथ अन्याय ना हो, इसलिए उनको सबक सिखाएं। जय भीम, जय भारत। और Bahujan समाज से मेरी अपील कि वो कल मेरी मदद कराएं और केतली को वोट करें। बहुत बहुत धन्यवाद।